रोजाना देखने के लिए do it yourself, latest news, updates, tech video subscribe करें Technical eGuruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले देखने के लिए केवल हिंदी में।
दोस्तों, बैंकिंग सेवा अब और होगी महंगी। ATM में लिमिट से ज्यादा बार पैसे निकाला तो आपको देना पड़ेगा उस पर भी GST. देश में बैंकों द्वारा ग्राहकों को दी जा रही मुफ्त सेवाओं जैसे ATM, चेकबुक या स्टेटमेंट इत्यादि पर GST नहीं लगेगा। यह जानकारी Central Board of Indirect Taxes और कस्टम ने सवाल जवाब के तौर पर जारी की है। हालांकि टैक्स विभाग ने कहा, क्रेडिट कार्ड के बकाये पर लेट पेमेंट करना अथवा ई एम आई भुगतान करने पर विफल होने पर GST लगेगा। इसके अलावा मुफ्त सेवाओं के अतिरिक्त दी जाने वाली सभी सेवाओं पर भी GST लगेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर ATM में फ्री निकासी की लिमिट समाप्त होने के बाद कोई निकासी की जाती है तो उस पर लगने वाले चार्ज पर भी GST लगेगा। गौरतलब है कि बैंकिंग सेवाओं पर GST का यह विवाद तब सामने आया जब वित्त मंत्रालय के दो विभाग डिपार्टमेंट ऑफ फाइनेंशियल सर्विसेज और डिपार्टमेंट ऑफ रेवेन्यू का मुफ्त सेवाओं पर GST लगाए जाने को लेकर अलग-अलग मत सामने आए। इसके बाद Central Board of Indirect Taxes और कस्टम ने बाकायदा सवाल जवाब जारी किया और ग्राहकों को बैंकों के लिए मामले में पूरी तरह से उनकी घोषणाओं को स्पष्ट करने की कोशिश की गई है। टैक्स विभाग की सफाई के बाद ग्राहकों को प्रति माह बैंकों द्वारा तीन से पांच ATM निकासी मुफ्त दिए जाते हैं, उस पर तो किसी तरह का GST नहीं लगेगा। लेकिन इस मुफ्त निकासी के होने के बाद किसी भी तरीके का अगर बैंक से ट्रांजैक्शन किया जाएगा तो उस पर GST भी लगेगा, जो भी उसमें चार्जेस होंगे। टैक्स विभाग के सवाल जवाब के मुताबिक यदि बैंक अपने ग्राहकों को किसी भी सेवा के लिए सर्विस चार्ज पर डिस्काउंट देता है तो ऐसी स्थिति में कुल सर्विस चार्ज के डिस्काउंट को घटाकर ही GST वसूला जाएगा। इस तरह इस फैसले के चलते बैंक द्वारा customer care, branch visit, bank draft, mobile banking, internet banking इत्यादि सेवाओं के लिए GST देय होगा। गौरतलब है कि बैंक अपने ग्राहकों को अलग-अलग दर पर चार्ज लगाता है। आमतौर पर बैंक महत्वपूर्ण ग्राहकों के लिए अधिक डिस्काउंट देता है जिसके उनके खाते उनसे लगातार चलते रहें। अब GST की नज़र ऐसे खातों पर भी रहेगी।
रोजाना देखने के लिए do it yourself, latest news, updates, tech video subscribe करें Technical eGuruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए सबसे पहले देखने के लिए केवल हिंदी में।